में आपका हार्दिक स्वागत है। आज delhi यूनिवर्सिटी के अंदर आर्ट फैकल्टी के सामने एक बहुत बड़ा अच्छा प्रोग्राम रखा है। उसमें प्रोग्राम में था sanvidhan Bachao Andolan, उच्च शिक्षा में प्रतिनिधित्व का सवाल, उसका नेतृत्व कर रहे थे और कुशल संचालन कर रहे थे यादव जी। आपका पूरा नाम?
लक्ष्मण यादव।
लक्ष्मण यादव जी, आज आपने बहुत अच्छा कुशल नेतृत्व किया और संचालन किया, जिसमें शरद यादव जी और नए उभरते हुए नेता जिग्नेश मेवानी जी व अन्य जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी आए थे। सर, क्या मांग है, किन मांगों को लेकर ये धरने प्रदर्शन हो रहे हैं?
ये तो जो प्रदर्शन है sanvidhan Bachao Andolan, इसका विषय था उच्च शिक्षा में प्रतिनिधित्व का सवाल।
जी
प्रतिनिधित्व किसका, यानी जिसको प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा है, वो प्रतिनिधित्व नहीं मिलने वाले तबके में दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक और महिलाएं हैं। और उनको प्रतिनिधित्व न मिलने का हालिया प्रकरण ये आया है कि यूजीसी ने, एमएचआरडी ने एक दबाव डाल करके, सुप्रीम कोर्ट का बहाना लेकर के एक विभागवार रोस्टर यानी 13 पॉइंट रोस्टर लागू कर दिया है, जिसमें शुरू के सारे पद अनारक्षित हो जाएंगे और आरक्षण बिना बताए बिना घोषित के ख़त्म हो जा रहा है। तो इस रोस्टर को तत्काल वापस लेने के लिए और एमफिल पीएचडी में एडमिशन की प्रक्रिया जो धांधली की है, आरक्षण की प्रक्रिया है, निजीकरण के सवाल हैं, स्वायत्तता का सवाल है, इन सबको मिला करके उच्च शिक्षा को बचाने की लड़ाई है और इसमें सबका प्रतिनिधित्व इसकी लड़ाई है। तो हालिया आज हमने एक मांग पत्र यहाँ से पारित कराया है आम सदन से, जो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और एमएचआरडी सबको भेजा जाएगा कि 15 दिन में अगर ये विभागवार रोस्टर वापस नहीं हुआ तो हम लोग देशव्यापी एक आंदोलन करेंगे। इसीलिए 15 से ज़्यादा विश्वविद्यालयों के छात्र प्रतिनिधि भी आए थे और कई दलों के नेता आए थे। तो यहाँ से ये पारित किया गया है कि वो रोस्टर तत्काल वापस हो और आरक्षण की प्रक्रिया लागू हो और स्थायी नियुक्तियाँ हो जाएँ, ऑटोनॉमी निजीकरण का वो प्रक्रिया पूरी रोकी जाए।
यादव जी, देखा गया है कि एक पहली क्लास से लेकर 8वीं तक नो डिडक्शन पॉलिसी है और नीचे स्तर से उनको बिल्कुल कमज़ोर कर दिया गया। अब ऊपर का जो अपर एजुकेशन है उसमें भी रोस्टर प्रणाली में भी इन्होंने गड़बड़ की है।
बिल्कुल, पूरी साजिश ये है कि जिस तबके को 85% बहुजन तबके को शिक्षा से, रोज़गार से, स्वास्थ्य से वंचित रखा जाएगा तो वो पेट भरने के लिए दिन रात काम करेगी, और जो 15% लोग हैं, जो सत्ता में बैठे लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, वो लोग अपनी मनमानी करते रहेंगे। वो अंबानी और अडानी से समझौता करेंगे, नीरव मोदी के लिए योजनाएं बनाएंगे और देश का बहुसंख्यक तबका न तो उसे शिक्षा मिलेगी न रोज़गार मिलेगा। तो हम लोग उसी के लिए लड़ रहे हैं कि प्राथमिक शिक्षा पहले ही बर्बाद हो गई है, उच्च शिक्षा बर्बाद हो रही है, रोजगार कहीं नहीं है। तो ये लड़ाई दरअसल संविधान बचाने की लड़ाई है, देश के बहुसंख्यक तबके के बचाने की लड़ाई है।
यादव जी, आपको नहीं लगता है कि आप लोगों ने काफ़ी देरी कर दी है? पहले जब आरक्षण की बात थी, एजुकेशन की बात थी, जब ये बहुजन समाज, ये दलित समाज जब आगे आता था तो तो बैकवर्ड के लोग ही कहते थे भाई ये आरक्षण हटाओ का नारा लगाते थे बैकवर्ड के लोग, जैसे मंडल आयोग में हुआ था। अब मंडल आयोग में जो रिजर्वेशन वाली बात थी, आर्टिकल 340 341 की बात थी, उसमें बैकवर्ड के ही लोग एसयू पर हमला कर रहे थे।
हाँ, बिल्कुल ठीक बात है कि कई बार इतिहास में वो गलतियां हुई हैं कि वंचितों में भी किसी ने कम और ज़्यादा का अनुपात देख करके आपस में भी मतभेद किया, लेकिन ये शुक्रिया है Bjp और संघ की सरकार का जिन्होंने उन सारे वंचितों को एकजुट कर दिया है और वो एकजुट होकर के 2 अप्रैल को सड़क पर उतर रहे हैं और आज उच्च शिक्षा को बचाने के लिए। ये आप तस्वीरें घुमा के कैमरा दिखाइएगा कि सारे बहुजन आइकॉन ये हमारे प्रतीक हैं और वो सारी गलतियाँ हम धोएंगे और एक लोकतांत्रिक देश और संविधान बचाने के लिए लड़ेंगे।
आगे मुहिम क्या रहेगी आपको इस आंदोलन को?
आगे हम लोग 15 दिन का एक अल्टीमेटम दिए हैं, उसके आगे हम लोग पूरे देश के विश्वविद्यालयों में आंदोलन करेंगे और एक अखिल भारतीय युवा आंदोलन जो संविधान बचाने और सामाजिक न्याय के लिए खड़ा करेंगे। ये जगदीश।